Hello everyone, here is our chapter number thirteen, a shelter so high. A traveller's tale. यहाँ पे एक ट्रैवलर्स वो आपको अपनी स्टोरी बता रहे हैं, उनकी जर्नी कैसे स्टार्ट होती है और वो कहाँ कौन कौन सी जगह पर घूमने जाते हैं वाया मोटरसाइकिल। ओके, यहाँ पे गौरव जानी आपको अपनी स्टोरी बता रहे हैं, ठीक है। वो अपनी बाइक के साथ, उनकी बाइक का नाम उन्होंने लोनार लोनर रखा हुआ है, जो वो अपनी बाइक को ही वो अपने आप पार्टनर मानते हैं। ओके, और वो ये मानते हैं कि उनका वो अपने पार्टनर को और उनका पार्टनर उन्हें कभी भी अकेला छोड़ता नहीं है। वो हमेशा एक दूसरे के साथ रहते हैं और एक दूसरे के साथ ही एक जगह से दूसरी जगह तक जाते हैं। गौरव जानी मुंबई में रहते हैं, वहाँ पर जॉब करते हैं। वो ये कहते हैं कि जब भी वो मुंबई में जॉब करते करते थक जाते हैं या ऊब जाते हैं, बोर हो जाते हैं, और जब भी उन्हें मौका मिलता है तो वो हमेशा अपनी बाइक लेकर आ, हमेशा अपनी बाइक लेकर घूमने के लिए निकल पड़ते हैं। मुंबई से बहुत दूर, एकदम शांत जगह पर, पहाड़ों पर वो घूमने निकल जाते हैं। ऐसे ही वो एक बार जैसे ही उनको छुट्टियों का इंतज़ाम हुआ और वो पहाड़ों पर निकल गए घूमने के लिए, वही स्टोरी या वो यहाँ पर बता रहे हैं। उन्होंने चलना मुंबई से जब वो निकले, ठीक है, उनकी जर्नी कम से कम दो महीने चली। उन्होंने अपनी मोटरसाइकिल पर सारा सामान ले लिया, ज़रूरत का सब सामान उस पर बांध दिया और सारी चीज़ें ले ली, जैसे कि एक स्मॉल टेंट है, स्लीपिंग बैग है, प्लास्टिक शीट है, वार्म क्लॉथ्स हैं, है ना, वुड है, फूड है, ठीक है, और ताकि वो ऐसा खाना जो कुछ दिनों तक फ्रेश रहे। ऐसी बहुत सारी छोटी मोटी चीज़ें हैं, कैमरा है, एक्स्ट्रा कैंस है, पेट्रोल है, सेल है, ओके, चार्जिंग का सामान है, ये सब चीज़ें उन्होंने इकट्ठा कर ली और बाइक पर सारा कैरी कर लिया और मुंबई से निकल पड़े। ओके, मुंबई से निकलते समय उन्होंने मुंबई पास किया, छोटे छोटे मोटे गांव से निकले, पूरा महाराष्ट्र पास किया, फिर वो गुजरात में एंटर हुए। गुजरात में एंटर होने के बाद वो राजस्थान में एंटर हुए, एंड then Rajasthan में एंटर के बाद वो दिल्ली पहुँचे। जब वो दिल्ली गए तो कम से कम वो फोर्टीन हंड्रेड किलोमीटर आ चुके थे, उनकी जर्नी इतना आगे बढ़ चुकी थी मुंबई टू दिल्ली। ओके, जब वो दिल्ली पहुँचे तो उन्हें लगा कि वो मुंबई वापस आ गए हैं, क्योंकि मुंबई दिल्ली जो था वो सेम टू सेम मुंबई के जैसा ही था, वही शहर, वैसे ही सीमेंट, उसके घर, ऐसे ही दुकानें, ऐसे लोग, वही रश, वही भीड़ भाड़। ओके, तो ये सा उनको लगा कि वो वापस से मुंबई आ गए हैं, ठीक है। फिर उन्होंने वापस से जो उनका सामान ख़त्म हो गया था वो वापस से दिल्ली से उन्होंने परचेस किया, ख़रीदा और अपनी बाईसाइकिल पर एडजस्ट किया और वापस से दिल्ली से निकल गए आगे की जर्नी के लिए। इसके बाद दिल्ली से वो सीधे मनाली पहुँचते हैं और मनाली के बाद हिमाचल प्रदेश और हिमाचल प्रदेश के बाद वो जाते हैं कश्मीर में। ओके, अब वो आपको दिखाते हैं अपना नया घर। आप पिक्चर में आपको टेंट दिख रहा है ना, ये उसे अपना नया घर मानते हैं, ठीक है। वो टेंट में रात को सोते हैं, बट उनका जो टेंट है वो बहुत स्मॉल है, छोटा है, वो आरा अच्छे से पैर फैला के उसमें सो नहीं पाते हैं। और उनकी जो बाईसाइकिल है लूनार, ठीक है, वो हमेशा उनका गार्ड बन के, यानी कि उनके प्रोटेक्शन के लिए उनके टेंट के बाहर खड़ी रहती है, ठीक है। देखो उनकी बाईसाइकिल पे कितना सारा सामान उन्होंने एडजस्ट किया हुआ है ना। हाँ, तो इतना सारा सामान लेकर वो बाइक के साथ अकेले ही घूमने के लिए दूर दूर तक निकल पड़ते हैं।